मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है माडल प्रश्ण पत्र के इस सीरीज में आप पहले वस्तुनिष्ट उसके पस साथ प्रश्ण क्रमांग 2-6 तक जो अतिलग उत्तरिय होते हैं प्रतिक दोंग के होते हैं ऐसे प्रश्णों को आपने देखा अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो मेरे पिछले वीडियो को देख लीजिए और यदि नए हैं तो मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए बेल आइगन को दबा दीजिए जिससे कि आपको नए नए अपडेट मिलता रहेगा देखें यहाँ पर प्रश्ण क्रमांग 7 से 10 तक जो अतिलग उत्तरी प्रश्ण के अंतरगत आते हैं जो तीन अंख के होते हैं इन प्रश्णों का आज मैं आप लोगों को बताऊंगा बहुत सारे इंपर्टेंट प्रश्ण हमारी दृष्टी से होते हैं और हो सकता है इन प्रश्णों से आप लोगों को डारेक्ट लाब मिले याने कि ऐसे ही प्रश्ण आपको प्रश्ण पत्र मिलेगा ऐसी मेरी एक आसा है और इसी आसा के साथ मैं आप लोगों को ये आगे जो है प्रश्णों को करवा रहा हूं और आप लोग बड़े ध्यान दे करके उसको कीजिए और अपने board में अच्छे से अच्छे अंग प्राप्त कीजिए तो चलिए चलते हैं देखें यहाँ पे सारे निर्देश आप लोगों के सामने में दीख रहे हैं परन्तु इसमें वह निर्देश आपको थोड़ा डार्ग दीख रहा है देखें यहाँ पे लिखा हुआ है साथ से दस तक के प्रेश्न को अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा जो प्रत्यक्तिन अंग के हैं उनको कैसे लिखना है और कैसे बनाना है और कैसे प्रश्न आते हैं यह आप लोगों के सामने में स्क्रीन में है बड़े ध्यान से देखिए प्रश्न करमांग साथ में देखिए यदि भाज ये पी एक्स बराबर दो एक्स ओवर गरिंड तीन एक्स धंच है तथा उसका भाजक जी एक्स बराबर एक्स माइनस टू हो तो सेस्फल प्रमे की साहता से सेस्फल ग्याद करना है देखिए यहाँ पर केर कीजिए क्या बुला गया है कि सेस्फल प्रमे की साहता से यहाँ पर सेस्फल ग्याद करना है तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको लिखने का तरीका को भी ध्यान देना है यहां पर दिया है क्या दिया है PX पराबर 2X वर्ग रिंड 3X धन 6 यह हमारा भाज़ यह है और भाज़क जो है GX बराबर दिया है X-2 सेस्फल प्रमे की साहता से हम लोग क्या करेंगे GX को सुन्य करेंगे याने कि इसका X वाल अपद हमको यहां से प्राप्त होगा जो हमारे बहुपद होते हैं इन बहुपद के जो सुन्यक हैं उसी के आधार पर हम लोग यहां पर भाज़क है या नहीं जो सिद्ध करते हैं ऐसे प्रशनों को आप पहले हल कि होंगे उसी का उप्योग करते हुए यहां पर हम लोग सेस्फल भी ग्याद कर सकते हैं तो यहां पर देखिए GX को सुन्य करेंगे याने कि हम X-2 is equal to 0 यहां पर देखिए X का मन हम निकालेंगे तो यह –2 जो है इस सेड में जाएगा बराबर के दूसरे सेड में तो यह प्लस 2 हो जाएगा इस तरह से हमको X का मन क्या प्राप्त हो गया एक दो प्राप्त हो गया यह X बराबर 2 इसका एक गुणन खंड है याने कि X-2 जो दिया गया है यह एक गुणन खंड है जहां से हमने प्राप्त किया X का मन दो प्राप्त किया अब इस X का मन जो 2 है इसको हम लोग यह जो बहुपद है इस पर हम लोग रखेंगे जैसे कि यहां पर दिया हुआ है हम लोग पुनन इसको लिखते है माइनस 3x प्लस 6 में x बराबर 2 रखने पर तो x बराबर 2 रखने पर क्या जाएगा देखिए यह x का मन 2 रखे यहने कि p2 ग्यांत किये यहाँ पर तो यह 2 गुणित 2 का गाद 2 रिंड 3 गुणित 2 धन 6 इसको आगे हल करते हैं देखिए यह वाला 2 दुनी 4 हो गया और 4 दुनी 8 हो गया और यहाँ पर देखिए मैनस का मैनस लिखेंगे और 3 दुनी 6 लिखेंगे और यहाँ पर धन और यहाँ पर 6 इस तरह से आप देख रहे हैं धन 6 और निड 6 यह लेडी कैंसिल हो गये तो यहाँ पर जो result के रूप में बचा 8 बचा तो यह 8 क्या हमारे लिए सेस्फल है यह तो इस तरह से हम लोग सेस्फल प्रमे की सहता से सेस्फल ग्याद कर सकते हैं और यह हमारा answer है आगे देखिए प्रशन का मंग 8 के लिए चलते हैं अब हम वर्ग समिकरण दिया हुआ है को सुत्र बिधी से हल करना है हमको तो हमारा जो एक standard form है इस वर्ग समिकरण का वर्ग समिकरण का standard form क्या होता है हमारा ax square plus bx plus c is equal to 0 है से तुलना करने पर ठीक है इस से तुलना करेंगे किस की तुलना करेंगे जो दिया हुआ वर्ग समीकरण है यहां से आप प्रारम करेंगे यह तो मैं पहले लिख दिया देखिए यहां पे दिया है वर्ग समीकरण 6X square plus X minus 2 is equal to 0 इस वर्ग समीकरण की तुलना AX square plus BX plus C is equal to 0 से करते हैं तो हमको प्राप्थ होता है A बराबर 6, B बराबर 1 और C बराबर 2 यहां पर दियान में रखना है चिन्धों के साथ हमको ABC के मानों को लेना है अब यह इतना मिल जाने के बात आप लोगों को यहां से पता होगा सूत्र नहीं है तो कोई बात नहीं अभी जान लीजिए यहां पर है वर्गसमिकरंड का हल जब निकालते हैं तो X बराबर मैनस B प्लस मैनस रूट आप B स्क्वार मैनस 4AC अपन 2A इसका उप्योग करते हैं जहां पर ABC का मान उपर लिखा हुआ है हमने तुलना करने पर पाया है इन ही मानों को यहां पर रखना है ठीक है तो यहां पर देखिए X बराबर क्या हो जाएगा मैनस B B के जगह पे minus का minus लिख लिए B के जगह पे 1 लिख सकते हैं plus minus वर्गमुल का वर्गमुल चिन्द लगा दीजे B का वर्ग मने 1 का square minus का minus 4 का 4 A के जगह पे क्या लिख सकते हैं देखिए 6 और C के जगह पे लिखेंगे minus 2 अपान 2 का 2 हो गया नीचे में बटे में और A के जगह पे लिखेंगे 6 इस तरह से हमने मान को भर लिया मैं मान भरने पर यहां पे आप लिख सकते हैं नई लिखने से भी उसमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है इस तरह से आप इसमें भर सकते हैं और आगे इसको कैसे हल करना है बहुत ही सरल है परन्तु ध्यान से आपको देखना पड़ेगा ये बराबर का बराबर हो गया देखते जाए X का X बराबर का बराबर मैनस का मैनस 1 का 1 प्लस मैनस का प्लस मैनस यह रूट यहां से अब हल करेंगे पहले वर्गमूल वाले section के अंदर को हल करते हैं देखे, एक का वर्गमूल एक हो गया अब यहां पर देखे, चार छक्के 24, 24 और दुनी 48, 48 हो गया अब यहां पर देखे, चिन्धों पर धियान देजे यहां पर मैनस 2 है और बहार में भी मैनस है, दोनों मैनस मैनस क्या हो गए, प्लस हो गए, और इस तरह से 6 दुनी 12 नीचे का हो गया, आगे इसको हल करेंगे, तो मैनस 1 प्लस मैनस वर्गमुल 48 और 49 बटे 12, यानि कि इसको हम लिख सकते हैं, मैनस 1 प्लस मैनस 7 अपान 12, तो आप देख रहे हैं य क्लस 7 अपान 12, या मैनस 1, मैनस 7 अपान 12, ये 2 मान मिलेंगे हमको, तो X की इस 2 मान में इसको हल कर दीगे, 7 मैंस 1 गया, 6 बटे 12, 6 ऐख 6 दुनी 12, 1 बटे 2 आएगा, एक आंसर और दूसरा अंसर तो आप देख रहे हैं कि X का जो मायन है दो ठो प्राप्त हो गया हमको और यह हमारा अंसर है आगे जाते हैं प्रेश्न क्रमंक 9 इसमें देखिए दिया हुआ है एक घनाप की लंबाई 10 cm चोड़ाई 10 cm और उंचाई 5 cm है तो घनाप के आकासिये विकर्ण की लंबाई ग्याद कीजिए मैं यहां पर आप लोगों को एक घनाप बना के बताता हूँ उसके बाद देखते जाए आगे क्या करते हैं यह हमारा घनाप है इसकी लंबाई है 10 cm चोड़ाई जो यहां से दीख रहा है यह भी 10 cm है और उंचाई 5 cm है लंबाई चोड़ाई उंचाई तो यह दिया है घनाप का लंबाई बराबर 10 cm चोड़ाई बराबर 10 cm और उंचाई बराबर 5 cm यहां पर यह तीनों चीज हमको मिल गया अब आकासिये विकर्ण किसको बलते हैं बड़े ध्यान से देखिए हम लोग अगर यह पीछे वाले पाइंट को लेते हैं और यह आगे वाले यहां तो आप लोगों को इसका डीटेल बहुत जानना है तो मेरे पिछले विडियो को जा करके देख लीजी तो आप घनाप के जो आकासिये विकर्ण है उसके बारे में पता चल जाएगा यहां पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा साथ कट के रूप में सिर्फ सुत्रों के वर्ग करेंगे और जोड़ देंगे तो हमको इसका अंसर मिल जाता है तो यहां पर देखे यह वर्गमूल हो गया दस का वर्ग धन दस का वर्ग धन पांच का वर्ग इसको हल करते जाएंगे तो यह वर्गमूल का वर्गमूल हो गया दस का वर्गमूल हो गया दस का वर्ग कर लिजिए, आप लोगों को 30 तक का वर्ग और वर्गमूल ऐसी ही याद रहना चाहिए, तो इसका अंसर जो होगा वह 15 है, यानि कि 15 को दो बार हम गुणा करेंगे, तो 225 आएगा, इसलिए आकासिय विकर्ण की लंबाई क्या हो जाएगी, 15 cm हो जाएगी, और यही हम लोगो का अंसर होगा, तो इस तरह से आप आकासिय विकर्ण का सूतर अगर आपको मालूम हो, तो डिरेक्ट आप निकाल सकते हैं, और बहुत जल्दी निकाल सकते हैं, तो आगे चलते हैं, प्रश्नक्रमांग 10 में आ जाते हैं, देखिए प्रश्नक्रमांग 10 में क्या लिका है, 10 बिद्यार्थों की उचाई दिया हुआ है, यहां पर केर कीजिए, दस बिद्यार्थी दिया है, इसका मतलब आप इसको गिनेंगे ने, इसके डाटा को दस्ठो प्राप्त होगा, याने कि यहां पर N बरबर कितना हो गया, 10, क्या निकालना है, बड़े ध्यान से देखिए, आ गढ़ते या घढ़ते क्रम, तो इसी बातों का हम लोग ख्याल रखते हुए, आगे का काम करते हैं, देखिए, N बरबर 10 हो गया, और क्या दिया है, एक बार आंकडे को लिख लेते हैं, उसके बाद जमाएंगे, यह मिल गया, अब इसको बढ़ते क्रम में लिखते हैं, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, यह हो गया, अब यहाँ पर ध्यान से देखें, हमको एक बिसे सुत्र का उप्योग करना पड़ता है, माधिका ग्याद करते समय, यदी समसंख्या हो, तब हमारा सुत्र होता है, बड़े ध्यान से देखें, एक बटे दो, बाहर में होगा, कुछ तक कर यहाँ पर n by 2 वापद, इस बात को ध्यान में रखें, यह वापद है, प्लस n by 2 प्लस 1 वापद, और उसके बाद आधा करेंगे यह बाद में, ठीक है, यह वाला, तो n by 2 वापद, n का मान हमारे पास कितना है, देखें, यहाँ पर 10 प्राप्त है, इसलिए हम लोग यहाँ च्छुन पर क्या करेंगे, मान भरेंगे, तो मधिका बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा 2, दस बटे 2 वापद, धन, दस बटे 2, दन encryption 1, यहाँ पर आगे चलिए, एक बटे 22, 10 बटे 2 में पाँच वापद, इसको काटेंगे तो यही मिलेगा, और 5 में से एक और जोड़ देना है तो यह छठवा पद तो हमको पांचवा पद और छठवा पद जो क्रम से लिखे हैं यहां से लेना है तो यहां पर देखिए यह हमारा पहला पद है मैं राउंड लगाते जा रहा हूं बड़े ध्यान से देखते रहे हैं यह पहला पद यह दूसरा पद यह तीसरा प अंदर लिखते हैं और इन दोनों को जोडने के बाद इसका आधा कर देंगे यह हमारा मद्धिका होगा ठीक है तो आगे देखिए पांच और दो साथ एक और एक दो एक दो बटे दो भाग देंगे तो दो एकम दो दो एकम दो दो ती अच्छे और दो पंचे दस आंसर क्या म प्रेशन है और आपको इतना बनाना पड़ेगा वैसे आप अच्छे से समझ में आ जाए तो यह बहुत जल्दी बना सकते हैं चूंकि मेरे को समझाना रहता है इसलिए आप लोगों को इतना थोड़ असा टाइम लगता है तो आपने बहुत अच्छे से देखा समझा और इ अजार आप में आप लोगत अच्छे से समझा लोगता है